सबसे पहले यह सवाल मन में आता है कि शादी के लिए कुंडली का मिलाना कितना जरूरी है, कितना इंपॉर्टेंट है। और यह भी सवाल आता है कि क्या kundli milan हो जाने से विवाह सफल होगा, इसकी गारंटी दी जा सकती है क्या? देखिए, बालक और बालिका जिनका विवाह हो रहा है, वर और वधू, लड़का और लड़की, इनके मध्य, इनके बीच में प्रेम और तालमेल अच्छा रहे और दोनों एक साथ जीवन में मिल करके कम से कम संघर्ष में जीवन में आगे बढ़ सकें, इसके लिए kundali का मिलान किया जाता है। देखिए, जो विवाह होता है उसके बीच की जो सबसे अहम चीज है वो चीज होती है उनका प्रेम। तो एक तो दोनों के बीच में प्रेम बना रहे, दोनों के बीच में झगड़े ना हो, और संघर्ष देखिए हर इंसान की जिंदगी में आता है, तो लड़के और लड़की के जीवन में संघर्ष ना हो, विवाद ना हो, इसके लिए kundali को मिलाया जाता है। kundali मिलाने में बहुत सारी चीजों पर विचार किया जाता है। एक बात नहीं होती है कि केवल प्रेम हो, तालमेल कैसा होगा, संतान उत्पत्ति कैसे होगी, परिवार के बाकी लोगों के साथ कैसा तालमेल होगा, बहुत सारी चीजें होती हैं जो kundli milan में देखी जाती हैं। जैसे नाड़ी दोष है, ग्रह मैत्री है, गण है, भकूट है और मंगल दोष है। ये बहुत सारी चीजें kundli milan में देखी जाती हैं। हर चीज का अपना महत्व है और सबका विचार किया जाता है, सब चीजों को देखा भी जाता है और सब चीजों को समझा भी जाता है। किसी एक चीज को आप कम या ज्यादा नहीं कह सकते कि ये मत मिलाओ वो मिला लो, वो मत मिलाओ ये मिला लो। कुछ चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, ये बात तो ठीक है, लेकिन kundali मिलाने में हर चीज पर विचार करना चाहिए, हर चीज के पहलू पर, हर चीज के पक्ष पर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले जानते हैं kundali मिलाने में नाड़ी दोष के बारे में। नाड़ी दोष क्या होता है? देखिए, हर नक्षत्र के हिसाब से बालक और बालिका की जो नाड़ियां हैं वो अलग-अलग होती हैं। आज के जमाने में नाड़ी को आप ब्लड ग्रुप कह सकते हैं या ब्लड का प्रभाव कह सकते हैं, इफेक्ट ऑफ ब्लड कहा जा सकता है। तो हर नक्षत्र के हिसाब से बालक और बालिका की नाड़ियां अलग-अलग होती हैं। इससे वर और कन्या का स्वास्थ्य देखा जाता है कि लड़का और लड़की का स्वास्थ्य कैसा रहेगा और दोनों के बीच में संतान की उत्पत्ति कैसी रहेगी, ये बात भी देखी जाती है।
अगर लड़के और लड़की की नाड़ी एक होती है तो दोनों के जीवन में स्वास्थ्य की समस्या होती है और संतान प्राप्त करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, संतान प्राप्त करने में दिक्कत हो जाती है। अब मान लिया कि लड़के और लड़की की शादी करनी है, दोनों की नाड़ी एक है, तो ऐसी दशा में विवाह होता है या नहीं होता है? बिल्कुल होता है। ऐसी दशा में भी विवाह कर सकते हैं, लेकिन उसकी शर्त यह है कि नक्षत्र एक होने चाहिए और दोनों के नक्षत्र के जो चरण हैं वो अगर अलग-अलग हों तो नाड़ी दोष काम नहीं करता। या वर और कन्या दोनों का बृहस्पति अगर कुंडली में अच्छा है तो नाड़ी दोष होने पर भी आप शादी कर सकते हैं। लेकिन एक तरफ तो नाड़ी दोष है और दोनों का बृहस्पति दूसरी तरफ खराब है, तो ऐसी दशा में विवाह करना सही नहीं होगा। दूसरी चीज जो कुंडली मिलाने में देखी जाती है उसे कहते हैं मंगल दोष। कुंडली में मंगल का विशेष स्थानों पर होने से कुंडली में मंगल दोष पैदा होता है। मंगल अलग-अलग जगह पर बैठ करके मंगल दोष पैदा करता है। कुंडली के पहले, चौथे, सातवें, आठवें और बारहवें खाने में अगर मंगल हो तो मंगल का दोष कुंडली में माना जाता है। अगर एक की कुंडली में मंगल का दोष है और दूसरे की कुंडली में उसका निवारण है, यानी दूसरा भी मांगलिक है या उसका निवारण मौजूद है, तो शादी की जा सकती है। कभी-कभी मंगल दोष इतना खतरनाक होता है कि दोनों व्यक्तियों में तालमेल काफी खराब हो जाता है। इसलिए मंगल दोष को अच्छी तरह से देख करके, समझ करके तब विवाह करना चाहिए। मंगल दोष के निवारण के लिए सबसे उत्तम होता है हनुमान जी की पूजा करना। मान लिया ऐसी शादी हो गई है कि जिसमें एक व्यक्ति मांगलिक है, दूसरा व्यक्ति मांगलिक नहीं है, तो ऐसी दशा में जो व्यक्ति मांगलिक है अगर वो हनुमान जी की पूजा करे, साथ ही साथ मंगलवार का उपवास रखे, सुंदरकांड का पाठ करे, तो मंगल दोष काफी हद तक कम हो जाएगा और मंगल दोष से वैवाहिक जीवन में सामान्यतः दिक्कत परेशान नहीं करेगी। तीसरी